Hello, welcome to Pratham IAS। तो इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं world largest active Mauna Loa volcano के बारे में। जी हाँ, देखेंगे इस पार्टिकुलर वीडियो में कि एक्चुअली ये जो मौना लोआ वोल्केनो है हवाईयन आइलैंड में, वो एक्चुअली क्यों इरप्ट किया इतने दिनों के बाद, जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है thirty eight, thirty eight years के बाद। और जानने की कोशिश करेंगे background of how and volcano erupts, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को डिस्कशन करेंगे, but before I request to all of you, मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ, बहुत सारे वीडियोस हमारे चैनल पे ऑलरेडी आ चुके हैं, अगर आप उन्हें जा कर के देखिए, अगर पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बिना किसी तरीके हम लोग डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। अब आप लोगों से मैं एक कमेंट पूछता हूँ कि इंडिया में एक ही जो है ना आपको activeVolcano, आप प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइए क्या नाम है उसका। जिनका आंसर सही होगा सबसे पहले मैं उन्हें या तो लाइक they दूंगा या उन्हें हार्ट दे दूंगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने डिस्कशन की तरफ। तो देखिए, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं आप, रिसेंटली मौना लोआ दो जो वर्ल्ड्स की लार्जेस्ट एक तरीके से activeVolcano है, वो आफ्टर थर्टी एट ईयर्स के बाद फिर से एरप्ट हो चुकी है। और दो तीन दिन पहले जो है ना रात में बहुत ज़्यादा एस और डेब्रिस जो है ना आपको स्काई में देखा गया हवाईयन बिग आइलैंड में, ठीक है। और ये एक इनकैंडेसेंट रेड ब्लू कलर का देखा गया, ठीक है। अब जानने की कोशिश करते हैं इनके लोकेशन के बारे में कि वेयर is मौना लोआ। तो आपको मैं ले चलता हूँ हवाईयन आइलैंड्स के ग्रुप ऑफ आइलैंड्स में, ठीक है। और आप देखेंगे कि बिल्कुल इनके सदर्न मोस्ट में जो है ना यहाँ पे मौना लोआ और मौना किया एक एक पार्टिकुलर you know दो यहाँ पे जो है ना वोल्केनोज है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो मौना लोआ है ये वर्ल्ड्स की सबसे लार्जेस्ट है एरिया वाइज, जबकि अगर आप देखोगे सबसे टॉलेस्ट you know world की तो ये मौना किया को जाता है। और जैसा आप यहाँ पे देख भी सकते हो, Mauna Loa is one of five volcanoes that together make up the big island of Hawaii. और ये जो है ना, और, और यहाँ पे आप देख रहे हो ना पुकुकोई, उसके बाद है आपका कमाकाउ और यहाँ पे कावाकिनी। तो ये सारी जो यहाँ पे पांच एक तरीके से बिग आइलैंड ऑफ हवाई को बनाती है, ये पांचों वोल्केनो मिल करके, ठीक है। और ये southern most island in the hawaiianarchapelago है। देखिए आर्कोपेल्गो होता है कि किसी पार्टिकुलर ओशियन में या वाटर की बॉडीज में चारों तरफ से घिरे हुए लैंड को हम क्या बोलते हैं, आर्किपेलागो बोलते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि टॉलेस्ट का टाइटल तो मौना किया को जाता है, जबकि लार्जेस्ट का टाइटल जो है आपको ये एक तरीके से मौना लोआ को जाता है, जो कि पूरे आइलैंड का हाफ you know area को कवर करता है, लैंड मास को। जैसे यहाँ पे दिया देखे आप लोगों ने कि it sits immediately north of Kilauea volcano which is currently erupting from its summit crater. अब बोलेगा Kilauea is a well known for 2018 eruption that destroyed 700 homes and sent rivers of lava spreading across farms and into the ocean. Mauna Loa जो लास्ट इरप्टेड हुआ था 38 ईयर्स अगो। अगर आप देखिएगा अपने रिटर्न हिस्ट्री में तो 1843 में जो है ना ये इरप्टेड हुआ था 33 times. The Big Island is mostly rural and is home to cattle ranches, coffee farms and beach resorts. It is about 200 miles, तो इसकी लेंथ लगभग 320 किलोमीटर के आसपास है। South of Hawaii most populous island that is Oahu, मतलब ये लगभग ओआहू जो हवाई की मोस्ट पॉपुलस आइलैंड है वहाँ से लगभग 320 किलोमीटर दूर है। जो स्टेट कैपिटल है एक तरीके से, और बीच रिजॉर्ट वहाँ पे जो है ना वाइकिकी दोनों लोकेटेड है एक तरीके से। अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि वाइड वोल्केनो इरप्ट, तो आपको पता होगा कि हमारे अर्थ के क्रस्ट में जैसे जैसे आप नीचे जाते हो अर्थ के सरफेस से टुवर्ड्स कोर, तो आप धीरे धीरे आपको टेम्परेचर बढ़ती हुई नजर आएगी। तो जो जियोथर्मल ग्रेडियंट है, अब जियोथर्मल ग्रेडियंट क्या होता है, the amount of the earth temperature increases with depth. Depth के साथ जो जियोथर्मल यू नो टेम्परेचर जो बढ़ रही है, तो ये जियोथर्मल ग्रेडियंट बढ़ रहा है, इंडिकेट्स हीट, ठीक है। और, और एक तरीके से आप बोल सकते हो कि जो अर्थ का इंटीरियर है वो सरफेस से एक तरीके से क्या है, थोड़ी ज़्यादा गर्म है। जैसे ही आप एक सर्टेन डेप्थ पहुंचते हो तो हीट क्या होता है कि इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो हीट जो है ना धीरे धीरे वार्म होकर के ऊपर की तरफ आने लगती है, और एक सर्टेन लिमिटेशन के बाद फिर क्या होते हैं कि जो रॉक्स है वो मेल्ट कर जाते हैं और वो क्रिएट्स करता है geologist cells that is magma. मतलब जो बर्फ़ जो आपको अर्थ की जो, अ, रॉक्स है वो पिघल करके ड्यू टू द हीट वो क्या बनाता है आपको मैग्मा। और ये मैग्मा क्या होते हैं, ये एक्चुअली में सॉलिड रॉक से तो कुछ लाइटर होते हैं क्योंकि लिक्विड है, तो ये ऊपर की तरफ बढ़ने लगते हैं थ्रू द मैग्मा चैम्बर्स। और chambers which have the potential to cause volcanic eruptions are found at a relatively shallow depth between 6 to 10 kilometre under the surface. As magma builds up in this chamber, जैसे जैसे क्वांटिटी ऑफ मैग्मा आती रहती है यहाँ पे फोर्सेस और प्रेशर बढ़ता रहता है, और एक टाइम क्या होता है कि ये जो क्रैक्स हैं ये टूट जाते हैं और वही वोल्केनो इरप्शन के फॉर्म में आपको सरफेस के ऊपर देखने को मिलता है। The magma that surfaces on the earth crust is refer to as a lava. तो जो मैग्मा अर्थ के ऊपर आ जाती है, ठीक है, एरप्ट करके, उसे हम क्या बोलते हैं एक तरीके से, तो आप बोल सकते हैं हम उसे क्या बोलते हैं, लावा बोलते हैं, ठीक है, लावा बोलते हैं। फिर अगर आप देखोगे कि कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम लोग वोल्केनो इरप्शंस देखने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि, अ, इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से वोल्केनो इरप्शंस। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि any volcano that have erupted within the whole you know Holocene period, जो लगभग आज से ग्यारह हज़ार छः सौ पचास ईयर्स पहले की बात है, उसको हम एक्टिव बोलते हैं साइंटिस्ट के हिसाब से। dormantVolcano क्या होता है, तो कुछ यू नो वोल्केनो होते हैं जो not in the process of erupting currently but has the potential to do so in futures. और एक Mauna Loa जो एक dormantVolcano है for the last thirty eight years एक तरीके से, ठीक है। तो अब अभी एक्टिव हो चुका है। अगर आप देखोगे कि जो extinctVolcano होता है, one which scientist predict will never face any further volcanic activity, जैसे Ben Nevis the tallest mountain in the UK is a extinctVolcano, ठीक है। तो ये, ये सारी कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ वोल्केनो। फिर आप यहाँ पे देखिएगा तो जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं क्राकातोआ इंडोनेशिया में है। ये मोस्ट कैटास्ट्रोफी वोल्केनो इरप्शंस जो है ना एवर अकर्ड इन क्राकातोआ इन अठारह सौ तिरासी में, और वहाँ पे जो है ना बहुत सारे लोगों की डेथ हो चुकी है, एक तरह से सैंतीस हज़ार लोग जो है ना वहाँ पे मारे गए थे। अगर आप देखिएगा तो माउंट वेसुवियस ये इटली में है, ठीक है। उसके बाद आपको माउंट फुजी जापान में है। फिर आपका है यहाँ पे इजाफ जला जकुल आइलैंड है, ये एक तरीके से आइसलैंड में है यहाँ पे। तो कुछ ये इम्पोर्टेंट आपको यहाँ पे जो है ना लौसिया हवाई में एकदम, ये भी आपको बगल है, माउंट सेंट हेलेंस ये यूएसए में है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना एक तरीके से कहीं ना कहीं आपको, और, और मैं आपको बता दूं कि ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डेंजरस होती है आपको वोल्केनो इरप्शंस, जान माल की क्षति के साथ साथ यहाँ पे लोगों को घर छोड़ करके जो है ना माइग्रेट करना पड़ता है, तो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉसेस भी होती है एक तरीके से। और फ्लोरा फौना की तो जो यू नो, अ, इकोलॉजिकल, अ, डिस्ट्रॉयमेंट होता है वो तो अलग सी बात है। तो उम्मीद करते हैं सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video.